भारते किसान यूनियन टिकेट के पताधिकारियों ने अपनी कई मांगों को लेकर जिलाधिकारी से की मुलाकाद महिला जिलाध्यक्ष सुमन पांडे के नितरुत में किसान यूनियन का एक प्रतनीधी मंडल जिलाधिकारी से मिला महिला जिलाध्यक्ष सुमन पांडे ने बताया कि आज हमने जिलाधिकारी से मिलकर जिलाधिकारी को अपनी समस्याओं से ओगत कराया जिसको लेकर जिलाधिकारी ने कहा कि आपकी सभी समस्याओं का विंदुवार निस्तारण किया जाएगा सुमन पांडे ने कहा कि हमें एक हफ़ते से ज्यादा धर्णा दे रहे हैं लेकिन यहां के प्रशासन द्वारा अभी तक इस संबंध में जिलाधिकारी महुदय को अउगत नहीं कराया गया था सुमन पांडे ने कहा कि एक तरफा जहां सरकार महिला आरक्षन के माध्यम से महिलाओं को आगे लाने का प्रयास कर रही है तो वहीं जिला प्रशासन महिलाओं को बड़सात के मौसम में धर्ने पर बैठने को मजबूर कर उनके उपर अत्याचार करने का काम कर रही है अब यदि हमारी मांगे नहीं पूरी होती तो हम एक बड़ा आंदोलन करेंगे नहीं बताया गया यहां किसान अंदोलन कर धरना चला रहे हो आज अम तब दीम साहब से मिले ऊसारी बात हुई वह पता ही नहीं है पूरी कर रहा होगी ताम भी होगा दीम साहब से भी बात हुई है कि सर आप यह देख लिए सरकार लेके महलाओं को तेजी से हमारा सरकार लेके तेजी से महलाओं को आगे बढ़ने की परियास कर रही है आपके यहां जो छोटे करमचारी है महलाओं को कुचलने काम कर रहा ह। तर शरकार कहती है मेहला का बढ़ाने काम कर रहा ह। परसास नोगा है, तो यह समिस्या कहाँ जाइए. ठ्वारे बससा Kimais लेए जया जानिके घंध में दे जाना नहीं है जो अंडोलन किया चांगे यहां से महिलाएं मुकुमंतरी कि भी है अब झाल आपनी अधिए लिटए उनको अपने काटी ती इनकी तो यहांसे में लुग मुकों मंत्री दुख्याय में लोग रहाना होंगे हमारा गलती हमारा परसासा नहीं का जाती हुआ उनका Ce झाल झाल झाल